हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। FREE STOCK MARKET CLASSES करके एक और चैनल है, आप चाहो तो इसको भी फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब भी कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सिलेक्ट करके रख लेना। चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड कल के दिन की बात करें, इसी चैनल के ऊपर एक फ्री लेक्चर अपलोड हुआ था, अगर आपने उसको अभी तक नहीं देखा है तो ज़रूर देख लेना। लगभग साठ हज़ार के करीब लोगों ने इस वीडियो को देखा है, लिंक ऊपर आई बटन पर मिल जाएगा। सो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो ठीक है दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड एज यूजुअल आपको पता ही है, संडे का हमारा पहला वीडियो होता है कि आने वाला नेक्स्ट वीक बाज़ार के लिए कैसा रहेगा, मतलब जो पाँच दिन यहाँ पे चलने वाले बाज़ार के लिए कौन-कौन से इंपॉर्टेंट ट्रिगर पॉइंट है जो कि बाज़ार को रॉकेट की तरह ऊपर लेके जा सकते या फिर बाज़ार को नीचे भी गिरा सकते, इन सभी चीज़ों को हम लोग स्टेप बाय स्टेप कवर करने वाले हैं। बट चलिए स्टार्ट कर लेते हैं फॉर्मेलिटी के साथ, मतलब जो बातें यहाँ पे मैंने बोली कि पाँच दिन बाज़ार यहाँ पे वर्क करेगा तो क्या पूरे पाँच दिन चलेगा, तो छुट्टी वाला कैलेंडर देख लेते हैं। तो अगस्त मंथ में आपको बताइए एक ही छुट्टी है, वो है पंद्रह अगस्त को। सो इस हफ्ते की बात करें तो पंद्रह अगस्त तो है नहीं, तो पूरे पाँचों में से पाँचों दिन बाज़ार यहाँ पे चलने वाला है बिना किसी रुकावट के। Then हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो बाज़ार का ओवरऑल माहौल क्या कहलाता है, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो अगर हम लोग बड़े स्तर की बात करें तो अभी भी हम लोग अच्छा ही कर रहे हैं, उन्नीस हज़ार पाँच सौ के ऊपर परफॉर्मेंस यहाँ पे दे रहे हैं। बट पिछले पाँच दिन का परफॉर्मेंस अगर हम लोग देखें, मतलब पिछला हफ्ता देखें तो लगभग एक सौ पंद्रह पॉइंट की हम लोग को गिरावट देखने को मिली थी। एंड उसमें भी कैसा होता है कि पाँच दिन बाज़ार वर्क करता है ना, तो पहले दो दिन बाज़ार ने बहुत अच्छा किया, आप यहाँ पे देख सकते हो। बट उसके बाद के जो दिन थे उनमें हम लोग को अच्छी खासी गिरावट देखने को यहाँ पे मिली थी। ठीक है, फ्राइडे के दिन की बात करें तो हाँ, थोड़ा सौ पॉइंट की अच्छी तेज़ी थी, बट फ्राइडे के दिन के बाद भी मूड थोड़ा क्यों खराब हो चुका है? Yes, just because of American बाजार में जो सडनली डाउनफॉल देखने को मिला, बाजार बहुत अच्छा चल रहा था एंड टॉप लेवल से बाजार लगभग साढ़े चार सौ पॉइंट गिर गया। तो इसी चीज़ के चलते मतलब हम कह सकते हैं कि गिरावट के ट्रेंड के थ्रू बाजार, अमेरिकन बाजार यहाँ पे क्लोज हो गया। तो इसके चलते हम लोग ज़रूर कह सकते हैं कि कल के दिन इंडियन मार्केट की ओपनिंग कैसी होगी, ये देखना एक इंटरेस्टिंग पार्ट यहाँ पे ज़रूर बनता है। Then दोस्तों अभी हम लोग बात करेंगे इंपॉर्टेंट ट्रिगर पॉइंट, उसमें से सबसे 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 ज़्यादा इंपॉर्टेंट गोल्डन पॉइंट यहाँ पे रहने वाला है बाजार के लिए। कौन सा पॉइंट? तो दोस्तों MPC की बैठक। यस दोस्तों, हमारे मॉनेटरी पॉलिसी यहाँ पे सामने आने वाली है एंड उस मॉनेटरी पॉलिसी में क्या होने वाला है ये देखना मतलब बहुत ही मज़ेदार बात रहने वाली है। क्योंकि अगर देखा गया यूजुअली क्या होता है, जब भी MPC की बैठक होती है ना, एक अनुमान होता है कि ऐसा हो सकता है करके, बट ये वाली MPC की बैठक में बहुत ज़्यादा अनसर्टेनिटी है। मतलब कुछ लोगों का ये मानना है कि पच्चीस बेसिस पॉइंट का rate hike शायद से हो सकता है, कुछ लोग यही कह रहे हैं कि नहीं नहीं कुछ rate hike यहाँ पे नहीं होगा, कट के जो चांसेस तो फिलहाल तो हम लोग नहीं देखे तो ठीक ही रहेगा। सो दो ही पॉसिबिलिटी है कि पच्चीस का rate hike होगा या फिर कुछ भी नहीं होगा, न्यूट्रल में हम लोग जो चल रहे हैं उसमें से कुछ एक चीज़ यहाँ पे होने वाली है। बट कहानी में ट्विस्ट कहाँ पे आई है? कहानी में ट्विस्ट ये आई है कि एफ ओ एम सी की अगर हम लोग बात करें तो उन्होंने ऑलरेडी एक बार rate hike किया था और हमारे बैठक में rate hike नहीं हुआ था, मतलब न्यूट्रल चल रहे थे। Then अभी की जो लेटेस्ट एफ ओ एम सी की बैठक हुई वापस उसमें rate hike हुआ पच्चीस बेसिस पॉइंट का। सो अभी दूसरी बार भी क्या rbi ऐसा करेगी कि न्यूट्रल जो स्टैंड उन्होंने पकड़ के रखा हुआ है कि हम लोग rate hike ना तो रेट कट करेंगे, तो अगर ऐसा करेंगे तो आपको पता है गैप बहुत वाइड हो जाएगा, इसके चलते हमारा जो बाजार का जो पैसा है वो विदेश में शिफ्ट हो सकता है। सो ये देखने वाली बात यहाँ पे बनने वाली है कि जो न्यूट्रल गियर में हम लोग यहाँ पे अच्छी तरीके से चल रहे थे, ना तो रेट बढ़ रहा था ना तो कट हो रहा था, तो फोर्सफुली क्या RBI को इस वक्त rate hike करना पड़ेगा? अगर करेंगे तो 50 तक नहीं जाएंगे, 25 तक ही जाएंगे। सो ये देखने वाली बात होती है, मतलब क्या गाड़ी वो रिवर्स गियर में लेकर चले जाएंगे, ये एक देखने वाली बात रहने वाली है। Then कहानी यही तक खत्म नहीं होगी, आपको पता ही है। उसके बाद शक्तिकांत दास जी की कमेंट्री भी रहेगी, वो भी उतनी ही इंपॉर्टेंट रहेगी, क्योंकि भविष्य में क्या होगा उससे रिलेटेड वो पॉइंट सामने यहाँ पे रखेंगे, ठीक है। मतलब जो इन्फ्लेशन से रिलेटेड बातें हैं, एंड खास करके अगर हम लोग बात करें इन्फ्लेशन प्लस जीडीपी का फोरकास्ट कि आगे क्या हो सकता है करके, तो कुछ ना कुछ तो वो रिवाइज ज़रूर करेंगे, ठीक है। क्योंकि आप सभी लोगों को पता है कि ये वाली जो बैठक है वो इंटरेस्टिंग क्यों है, क्योंकि देखा गया तो मानसून आप सभी लोगों को पता है बहुत ही ज़्यादा कुछ जगह पे देखने को मिला, इसके चलते फसलें बर्बाद हो गई, जो सब्जियों के दाम थे वो आसमान छू गए, टोमेटो के दाम तो आपको पता ही है। प्लस उसी के साथ साथ क्रूड ऑयल की बात करें तो जो सऊदी अरेबिया है उन्होंने डिसीजन ले लिया कि वो सितंबर तक प्रोडक्शन कट को बरकरार रखने वाले हैं, तो इसके चलते क्रूड वापस जोश में आते हुए देखने को मिला है, शायद से अभी तो 86 के ऊपर भी जाते हुए देखने को मिला है। सो ये सभी पैरामीटर्स को मद्देनज़र रखते हुए उनको मतलब क्या करना पड़ेगा, डिसीजन लेना पड़ेगा। तो इवन दो वो ये कहे कि हमें rate hike ना भी करना है, फिर भी उनको मजबूरन होकर शायद से करना भी पड़ सकता है। तो इसलिए इस वक्त की जो बैठक है ना दोस्तों, बहुत ज़्यादा उसमें अनसर्टेनिटी है कि rate hike होगा या नहीं होगा करके। मुझे ऐसा लगता है कि अगर वो करेंगे तो एक आध बार ठीक होगा। येस, क्यों पता है? क्योंकि अगर वो इस वक्त भी अवॉइड कर देते एंड आगे जाके अगर एफओएमसी ने वापस अगर वो rate hike कर दिया तो फिर RBI फंस जाएगा। तो इसलिए बेटर ऑप्शन रहेगा कि आप करोगे तो ठीक रहेगा, मार्केट इतना सेंसिबल है, उनको समझ में आ जाता है कि फोर्सफुली उनको ये करना पड़ेगा एंड वो बहाना भी दे सकते हैं कि मानसून भी है, प्लस उसी के साथ साथ इन्फ्लेशन भी थोड़ा बहुत आने वाले समय में बढ़ सकता है। तो इस चीज़ के चलते शायद से ये आखिरी rate hike होगा, अगर हुआ तो आखिरी, इसके बाद मुझे नहीं लगता कि rate hike वापस यहाँ पे दोबारा हो सके। I hope fingers तो क्रॉस रहेंगे, मार्केट है, होने के लिए तो कुछ भी हो सकता है, बट एक नॉर्मल सी मैं बात यहाँ पे बोल रहा हूँ। तो क्या इस वक्त का rate hike या आखिरी rate hike होगा एंड वो होगा या नहीं होगा, यही देखने वाली बात यहाँ पे रहेगी। प्लस शक्तिकांत दास जी की कमेंट्री क्या रहेगी, जीडीपी का फोरकास्ट क्या रहेगा, इन्फ्लेशन का फोरकास्ट क्या रहेगा, सब कुछ इसके ऊपर फोकस इस हफ्ते यहाँ पे रहने वाला है। सो ज़रूर MPC की बैठक इस वक्त हम लोग को देखने वाली, शायद से 10 अगस्त को शायद से इसका हम लोग को आउटकम आते हुए देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे q1 के नंबर्स यहाँ पे चलने वाले हैं एंड q1 के नंबर्स अभी अगर हम लोग देखेंगे तो बहुत सारे लोगों को पोर्टफोलियो के अभी इंपैक्ट आते हुए देखने को मिलेगा। क्यों ऐसा क्यों? मतलब कुछ लोगों ने देखा होगा कि मार्केट ऊपर जा रहा है या फिर नीचे जा रहा है, इतना पोर्टफोलियो को फर्क नहीं पड़ रहा है, क्योंकि बड़े स्तर के ऊपर के जो कंपनी के नंबर थे वो ज़्यादा देखने को मिल रहे थे। अभी Midcap बहुत सारे कंपनीज के नंबर आने वाले हैं, ठीक है। तो अभी Midcap इंडेक्स आप देख सकते हो बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल हो सकता है। सो शायद से ऐसा भी हो जाए कि मार्केट ज़्यादा ना भागे गिरे, बट आपके पोर्टफोलियो में तूफानी तेज़ी या फिर गिरावट देखने को मिल सकती है, क्योंकि Midcap मैक्सिमम कंपनीज के नंबर इसी हफ्ते को हम लोग को आते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाले हैं। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें IPO की बारिशें तो चालू है एंड IPO की अगर बात करें तो कल के दिन का मतलब कल का दिन आखिरी दिन है एस बी एफ सी का IPO में अगर किसी को अप्लाई करना है, जितना हो सके जल्द से जल्द ट्राई कर लेना, कुछ टेक्निकली इशू विशू हो गया तो अन्य से अच्छा IPO आपके हाथ से निकल सकता है, क्योंकि सेवेंटी परसेंट के आसपास का जीएमपी अगर चल ही रहा है तो इसमें लिस्टिंग गेन के लिए रिस्क लेने में मतलब सेंसिबल बात तो यहाँ पे रहेगी। मतलब ऐसे IPO में रिस्क नहीं लेंगे तो फिर कौन से IPO मिलेंगे, ठीक है। रिकमेंडेशन नहीं है क्योंकि मार्केट है, अनसर्टेनिटी हमेशा यहाँ पे रहती है, बट ये एक पॉइंट देखने को मिल रहा है। देन अगर हम लोग कॉनकॉर्ड बायोटेक की बात करें, ये भी IPO हम लोग को ओपन देखने को यहाँ पे मिल रहा है। बहुत सारों की कमेंट भी आए हैं, सर क्या इसमें अप्लाई करें क्या? देखिए आपके ऊपर है, बीस पच्चीस परसेंट के आसपास का जीएमपी देखने को मिल रहा है, ठीक है। अगर इसमें जाना चाहते हो तो जा सकते हैं, ऐसी कोई बुरी बात नहीं, बट येस सामने वाला जो IPO है ना, ये वाला, ये तो बहुत बड़ा है, सत्तर परसेंट के जीएमपी देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो मैक्सिमम लोग यहीं पे हम लोग को जाते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाले हैं, ठीक है। अगर मैं इसमें गया, मतलब ये वाले में तो जाने वाले, बड़े बड़े इसमें एच एन ए के हिसाब से ही जाएंगे। कॉनकॉर्ड की बात करें तो यहाँ पे रिटेल कैटेगरी में ही जाएंगे, ज़्यादा सीरियसली यहाँ पे बहुत बड़ा पैसा नहीं लगाएंगे, क्योंकि अगर मार्केट में कुछ उन्नीस बीस हुआ तो बीस पच्चीस परसेंट का जीएमपी उड़ने के लिए टाइम नहीं लगता है, ठीक है। तो ये एक मैं मेरे साइड से ये चीज़ें यहाँ पे कर सकता हूँ। तो लिस्टिंग गेन के हिसाब से आप विचार कर सकते हो। वैसे तो आजकल IPO लगना पता ही है कितना मुश्किल हो चुका है। कल के दिन में मैंने वीडियो, कल नहीं परसों मैंने वीडियो बनाया था, कितना सी डी एस एल के टोटल जा चुके हैं डीमैट अकाउंट 12.8 करोड़, मतलब रजिस्टर हो चुके हैं। जस्ट इमेजिन, एक टाइम पहले, दो साल पहले, कोविड के पहले दो करोड़ भी नहीं थे ढंग से, और आज बारह से तेरह करोड़। तो समझ रहे हो, जैसे जैसे अवेयरनेस बढ़ते चला जाएगा, ये तो मतलब ईजी मनी है ना, इसमें तो कितना ईजीली लॉटरी बेसिस के हिसाब से ही है। तो अभी इतना भीड़ आएगा तो वो तो लक बेसिस के हिसाब से ही चलेगा। तो देख लेते हैं आगे क्या होता है। देन एफ आई एस की बात करें, लगातार इस मंथ में उन्होंने जब से स्टार्ट हुआ है बिकवाली ही की है। तो हम लोग प्रे करेंगे कि वो अपने रुख को थोड़ा बहुत बदले, जो कि थोड़ा बहुत प्रैक्टिकली डिफिकल्ट लग रहा है, ठीक है। देन अगर हम लोग बात करेंगे, ये देखिए दिक्कत वाली बात, क्रूड की बात करें 86 प्लस चलते हुए देखने को मिल रहा है, ठीक है। डब्ल्यू टी आई भी उसी के रेंज में 80 82 पे देखने को मिल रहा है। ये हमारे लिए सबसे बड़ा सरदर्द देखने को मिल सकता है। एंड पुरी जी की अगर हम लोग बात करें, उन्होंने कल के दिन प्रेस कॉन्फ्रेंस में बोल भी दिया कि जो डिस्काउंटेड क्रूड ऑयल यहाँ पे मिलता था, अभी उसका फ़ायदा भी हम लोग को कुछ ज़्यादा होते हुए देखने को यहाँ पे नहीं मिल रहा है, क्योंकि रिपोर्ट के जरिए भी खबरें बीच में सामने आई थी। पहले तीस डॉलर प्रति बैरल के हिसाब से हम लोग को फ़ायदा मिल, मिला करता था, जो बाद में गिरकर केवल चार डॉलर ही बचा था। सो एज सच कोई बेनिफिट यहाँ पे है नहीं। एंड अभी तो देख सकते हैं क्रूड कितना ऊपर जाते हुए देखने को यहाँ पे मिला है। नेक्स्ट बात करेंगे दोस्तों तो गोल्ड 61 के ऊपर यहाँ पे चल रहा है। गोल्ड में तो हमेशा इन्वेस्टेड रहना है, आपको पता ही है। देन डॉलर की बात करें तो अगेन हमारा रूपी वीक होते ही जा रहा है, वापस 83 को टच करने ही वाला है। जैसे कि एक्सपर्ट ने बोला है दिसंबर तक 83 को टच कर ही लेगा। सो ये एक चीज़ हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है। एंड देन अगर हम लोग बात करेंगे आखिरी वाला पॉइंट ऑप्शन चेन की, तो फिलहाल तो 18,500 के ऊपर हम लोग यहाँ पे चल रहे हैं, यही हमारे लिए एक अच्छी बात है। बट क्या ये टिक पाएगा, ये देखने वाली बात बनती है। हाँ फिलहाल तो अगर हम लोग लेवल्स की बात करें तो अच्छा पोजीशंस तो बने हुए हैं, बट ये पोजीशंस कोई थोड़ी ना फिक्स होते हैं। मार्केट जैसा चलता है उस हिसाब से चीज़ें एडजस्ट हो जाते हैं। उन्नीस चार सौ की भी बात करें तो वहाँ पे भी अच्छे पोजीशंस बनते हुए देखने को मिले हैं। एंड खास करके कहानी में ट्विस्ट आई है, जो अमेरिकन बाजार फ्राइडे के दिन अचानक गिरा चार सौ साढ़े चार सौ पॉइंट, इसके चलते जो बेयर वाले रहेंगे हैमर करने के लिए उनको थोड़ा बहुत अच्छा खासा सपोर्ट यहाँ पे मिल सकता है। सो देख लेते हैं आने वाले हफ्ते में बाजार में क्या होता है। सबसे इंपॉर्टेंट गोल्डन ट्रिगर पॉइंट तो वही है, MPC की बैठक में क्या होता है करके, वो देखना एक इंटरेस्टिंग पार्ट यहाँ पे जरूर रहेगा। सो आशा करता हूँ वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, तो चाहो तो आप इसको लाइक एंड शेयर कर सकते हो। एंड डीमैट अकाउंट अगर आपने अभी तक ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में 25 वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया है, प्रॉपरली कमेंट सेक्शन में मेंशन कर देना। तो हफ्ते भर के अंदर अंदर सारे लेक्चर्स मेरे साइड से फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दिए जाएंगे ताकि आप शेयर बाजार को आसान भाषा से सीख सको। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।